रूस और Ukraine के युद्ध के तैंतीसवें दिन एक तरफ जहां रूसी हमले जारी हैं, वहीं Ukraine के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की ने बड़ा बयान दिया है। इस बयान से संकेत मिल रहे हैं कि जेलेंस्की अब रूस की शर्तें मानने के लिए तैयार हो सकते हैं। इस बयान में जेलेंस्की ने कहा है कि रूस के साथ शांति समझौते के लिए Ukraine न्यूट्रल स्थिति अपनाने के लिए चर्चा करने के लिए तैयार है। रूस की यह मांग करता रहा है कि Ukraine नेटो का हिस्सा ना बने बल्कि एक न्यूट्रल स्टेट के तौर पर रहे और Ukraine के बीच टर्की में यह बातचीत होने वाली है। इससे पहले बेलारूस के गोमेल में बातचीत हुई थी लेकिन जंग नहीं रुकी। लेकिन बताया जा रहा है कि कल टर्की में एक बार फिर से दोनों देशों की मुलाकात होगी।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।